आज हम बात करेंगे crypto से करोड़पति बनने के बारे में। और जैसे जैसे हम बुल रन की तरफ बढ़ रहे हैं, एक होप मार्केट में आ रहा है कि बुल रन कुछ ना कुछ अच्छा कर सकता है। और बुल रन की खासियत यही है कि आपके कम से कम इन्वेस्टमेंट को भी वो बड़ा बना सकता है। इसलिए हमारा आ, पूरा फोकस आपको ये समझाने में है कि भैया आप जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, क्योंकि बहुत सारे लोग समझते हैं कि मार्केट में ज़्यादा पैसा डालेंगे तब करोड़पति बनेंगे, थोड़ा पैसा नहीं डालेंगे तो करोड़पति नहीं बनेंगे। लेकिन आप देखते होंगे टेन डॉलर को भी मिलियंस ऑफ डॉलर बनाया है crypto ने, ठीक है। ये पिक्चर आप पहले देख चुके हो, तो वे पिक्चर आगे भी आपको देखने को मिलेंगी। बस ज़रूरत है थोड़ा रिसर्च की, नॉलेज की और सही इन्वेस्टमेंट की। आपका कम से कम पैसा भी अगर एक सही कॉइन में चला जाता है, सही कॉइन में इन्वेस्ट हो जाता है, तो बात चीज़ें अलग हो सकती हैं, चीज़ें बदल सकती हैं। तो आज हम बात करेंगे, देखो बहुत सारे तरीके हैं, वेज हैं, ठीक है। crypto में इन्वेस्टमेंट करना कोई बड़ी बात नहीं है, आप अभी कर सकते हो, आप इकट्ठा किसी crypto खरीद सकते हो, लेकिन कुछ स्ट्रेटजीज होनी चाहिए आपकी कि क्या स्ट्रेटजीज रहेंगी। हम हमेशा डिस्कस करते हैं कि डिप में आप crypto खरीदें, है ना। डिप एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। ये नहीं कि आप सौ परसेंट प्राइस बढ़ रहा है तब खरीद रहे हो कि भैया आप ले लिया, सौ परसेंट बढ़ गया तो ले लिया अगले बुल रन के लिए, ऐसा नहीं होता है। थोड़ा अगर आप डिप लूजर लिस्ट पे फोकस करोगे, लूजर लिस्ट आपको अच्छा रिटर्न दे सकती है। क्यों? क्योंकि लूजर लिस्ट में होते हैं डिप वाले कॉइन्स, जो डंप आता है और डेली कुछ ना कुछ कॉइन्स में डंप देखने को मिलता है। आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो बड़ी बात नहीं है, लेकिन इन्वेस्टमेंट किस तरीके से कर रहे हैं, क्या इकट्ठा कर रहे हैं कि एक कॉइन लेना है तो इकट्ठा ले लिया, सौ परसेंट पे बढ़ गया ले लिया, या दस परसेंट पे बढ़ गया ले लिया, खत्म कहानी। या फिर आप कर रहे हो S I P. S I P के बारे में आ, हमने पहले भी बात की है, आप सौ सौ रुपए की एस I P कर सकते हो, पर वीक कर सकते हो, फिफ्टीन डेज में एक बार कर सकते हो, हर महीने एक बार कर सकते हो। आप यूं कर सकते हो कि आपके पास टेन थाउजेंड रुपीज हैं और आप उनको डिवाइड कर सकते हो, आप उनको डिवाइड कर सकते हो टेन पार्ट्स के अंदर, मतलब एक एक हजार रुपया आप दस crypto करेंसीज में डाल सकते हो। डाल के खत्म कहानी, बुल रन के लिए आपको छोड़ देना है। तो ये एसआईपी का जो तरीका है ये एक कहीं ना कहीं बहुत अच्छा और बेस्ट तरीका है। जितना डिप आए, ये नहीं कि आप खरीदना इकट्ठा माल खरीदा और रख दिया छोड़ दिया बस, ठीक है, वो स्ट्रेट वो सबकी अपनी अपनी चॉइस है, अपना अपना नजरिया है। लेकिन एसआईपी आपको मौका देती है, आपने जो कॉइन खरीदना है मान लो आपने कोई ऑल्ट कॉइन खरीदना है और वो प्राइस उसका चल रहा है अच्छा खासा ग्रीन में, और आपको लगता है कि अगले कुछ दिनों में थोड़ा डिप आएगा इस कॉइन के अंदर, तो आप वेट करोगे उस डिप का या फिर जो करंट प्राइस चल रहा है उस पर खरीद लोगे। बहुत सारे लोग क्या करेंगे, खरीद लेंगे, छुट्टी हो गई, काम खत्म हो गया, बुल रन के लिए तो लेना ही है। और लेकिन गलती यही होती है, एसआईपी का मतलब यही होता है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। एसआईपी जब भी कर रहे हो आप, सात दिन में एक बार कर रहे हो, पंद्रह दिन में एक बार कर रहे हो, एक महीने में एक बार कर रहे हो, तो ध्यान ये रखो जब भी एसआईपी कर रहे हो आप ये ध्यान रखो जो crypto में एसआईपी कर रहे हो उस crypto का प्राइस डिप में आ जाए। जिस दिन डिप में आ गया आप अपनी एसआईपी कर दो, खत्म कहानी। अब अगले महीने जब डिप आएगा तब एसआईपी कर दो। कितनी एसआईपी करनी है वो आपकी चॉइस है, आपको उस कॉइन में कितना इन्वेस्ट करना है, ठीक है। तो एसआईपी एक बेस्ट तरीका है, डिप के अंदर आप खरीद भी पाओगे, थोड़ा-थोड़ा करके खरीदोगे वो बेस्ट रहेगा। और एसआईपी, छोटी-छोटी एसआईपी आप बहुत सारे क्रिप्टोज में कर सकते हो, पाँच सौ रुपए की, हज़ार रुपए की। क्यों? क्योंकि crypto बाजार में अगले बुलरन में क्या कुछ हो जाए किसी को नहीं पता। आपके पाँच सौ रुपये मिलियन डॉलर बन जाए, हज़ार रुपये मिलियन डॉलर बन जाए, ये आप भी नहीं जानते, ठीक है। तो वही सबसे बड़ा क्वेश्चन है, रिसर्च कीजिए। ये नहीं कि आप बिल्कुल हर किसी में डाली जा रहे हो एक हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये, नहीं, आपको पाँच सौ हज़ार भी उन कॉइन्स में डालना है जिनको आपको लगता है कि कुछ ना कुछ इन कॉइन्स का होगा, है ना। तो क्योंकि अगर उन कॉइन्स का कुछ ना कुछ होगा तो आपको रिटर्न तो मिलेगा ही, लेकिन अगर कोई उनमें से एक बड़ा धुरंधर निकला तो आपके पाँच सौ हज़ार को एक मिलियन डॉलर भी बना सकता है, मतलब मिलियंस ऑफ डॉलर की बात भी जा सकती है, ठीक है। अगर मिलियंस ऑफ डॉलर नहीं बनाता, एक लाख डॉलर, दो लाख डॉलर, तो, तो भी बहुत बड़ा नंबर है, ठीक है। तो बस इसी स्ट्रेटजी को समझिए, रिसर्च कीजिए, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो आगे जो अपडेट रहेंगी हम डिस्कस करते रहेंगे। आपके क्या व्यूज़ हैं एसआईपी को लेके कमेंट करके बताइएगा, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।